महाराज जी, जैसे आपने Bajrang Baan का एक मिथ लोगों का तोड़ा, वैसे एक मिथ है कि स्त्रियां जो हैं वो हनुमान जी को स्पर्श नहीं कर सकती या उनकी पूजा नहीं कर सकती, क्योंकि, अ, कहा जाता है कि हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी हैं, ठीक है, तो ये एक भ्रांति फैली है, तो गलत है ये।
क्यों? तो स्त्री से पवित्र दुनिया में कोई नहीं है और पुरुष से अपवित्र गंदा दुनिया में कोई नहीं है। जिस स्त्री से पुरुष ने जन्म लिया वो स्त्री अपवित्र और उससे जन्म लेने वाला पवित्र। हनुमान जी अगर परम पिता परमात्मा का स्वरूप है, साक्षात भगवान महादेव है, रुद्र देह तज नेह बस हरते भय हनुमान, जय शरीर रति राम सो सोई सादर ही सुजान, शंकर स्वयं केसरी नंदन। अगर हनुमान जी भगवान शिव हैं, महादेव है, तो शिव अर्थात परमात्मा, ये जो चमड़ा चढ़ा है ये स्त्री पुरुष का हमारे ऊपर सिर्फ एक प्लास्टर है, प्लास्टर। हनुमान जी की नजर, भगवान की नजर कभी किसी के शरीर पर नहीं है, उसके कर्म पर है, उसकी सोच पर है, उसकी आत्मा पर है। भगवान के मंदिर में भागवत का उदाहरण है, पूतना अपने स्तनों पर कालकूट नाम का जहर लगा कर गई। शुकदेव भगवान कहते हैं, अहो वकीयम स्तन कालकूटम जिंघासयापा यदा प्रसाध्वी लेभेम गतिम धातृचित्वा ततोन्यम कम वा दयालुम शरणम ब्रजेमा। अहो अहो अहो, देखो तो इस पूतना को अपने स्तनों पर कालकूट नाम का जहर लगा करके गई और उसको भी भगवान ने मां तो की गति दी नहीं। दयालु यादव राय, जो गति मां यशोदा को देनी थी वो पूतना को पहले दे दी। संत कहते हैं इसलिए दे दी क्योंकि आज का इंसान भगवान के मंदिर में जाता है तो ऊपर से सज धज करके जाता है और अंदर से कृपणता लेकर जाता है, लेकिन अंदर जहर लेकर के जाता है, ऊपर दूध लेकर जाता है। पूतना ऊपर तो जहर लगा करके गई, ऊपर जहर लगा करके गई और अंदर तो शुद्ध मां का दूध लेकर के गई। भगवान ने कहा पूतना तू ऊपर जहर लगा करके आई है लेकिन अंदर तो दूध लेकर के आई है, इसलिए मैं तेरे अंदरी भीतरी हिस्से को देख रहा हूं, मैं ऊपरी हिस्सा नहीं देखता। स्त्री और पुरुष का भेद इंसान के लिए है, भगवान के लिए नहीं। मैं कहता रहता हूं, जब राम जी ने रावण को मारा तो हनुमान जी को भेजा, जाओ जाकर के सीता जी को समाचार देकर के आओ। तो वहां जैसे ही हनुमान जी पहुंचे तो स्त्रियां उस समय, फिर जब रावण पर विजय हो गई तो सब स्त्रियां सीता जी के जो रक्षा कर रही थी, मतलब जो उनका पहरा दे रही थी, वो सीता जी की फिर दासियां बन गई।
जैसे हनुमान जी गए और जाकर के समाचार सुनाया तो जितनी स्त्रियां थी लंका की सब आरती उतारने लगी। आरती की जय हनुमान लला की। तो पूज्य मुरारी बापू जी से ये बातें सुनी मैंने, उन्हीं की झूठन है। वो कहते हैं कि लंका की राक्षसियां हनुमान की आरती उतार सकती हैं, लंका की राक्षसियां हनुमान की आरती उतार सकती हैं और सीता माता को कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही, और भारत की नारियां हनुमान जी की आरती नहीं उतार सकती। क्यों नहीं उतार सकती? स्त्री पुरुष का भेद नहीं।